नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल OneExam.in पर। मैं भरत सिंह राठौड़। हाँ, आज का हमारा जो लेक्चर है, आज की हमारी जो क्लास है वो टोटली पेपर वन पे फोकस रहेगी। पेपर वन का जितना भी अपन चीर फाड़ कर सकते हैं, पोस्टमार्टम कर सकते हैं, वो आज की क्लास में अपन करेंगे। आ, उसके साथ साथ काफ़ी बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि पेपर वन की सर Strategy बनाइए, सर पेपर वन हम कैसे करेंगे, सर आ, कैसे प्रिपरेशन करें पेपर वन की, कैसे इतने सब्जेक्ट को कहाँ से पढ़े, क्या सोर्स ऑफ स्टडी रखें हम पेपर वन के लिए। पेपर टू तो आप लोग करवा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। पेपर वन का हम क्या करें, क्योंकि ज़्यादातर कॉमर्स बैकग्राउंड के बच्चे हैं तो उनके लिए थोड़ा सा टफ पड़ जाता है। अगर हिंदी मीडियम वाला है तो इंग्लिश उसके लिए थोड़ा सा टफ पड़ जाती है, उसके साथ साथ उसके मैथ्स नहीं होगी तो मैथ्स भी टफ ही पड़ेगी, उसके साथ उसको ये एवरीडे साइंस है, ठीक है। वैसे ही अगर इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा तो हिंदी, एवरीडे साइंस, हर कहीं ना कहीं ना कहीं दिक्कत है। तो सर पेपर टू तो आप लोग तैयारी करवा रहे हो, डेढ़ सौ क्वेश्चन है, हमें ये भरोसा है आपकी तैयारी के साथ कि हम इस डेढ़ को डेढ़ सौ क्वेश्चन को अच्छी तरह क्रैक करेंगे, अच्छी तरह कंपटीशन देंगे मार्केट के अंदर और हम सिलेक्ट भी हो जाएंगे। लेकिन पेपर वन अगर हमारा अच्छा नहीं हुआ तो पेपर टू में की हुई मेहनत भी हमारी कहीं ना कहीं क्या होगी, कॉम्प्रोमाइज़ होगी, कहीं ना कहीं उसके साथ हमारे साथ थोड़ा सा धोखा भी हो सकता है, ठीक है। तो पेपर वन का आज मैं आपके साथ एकदम डिटेल डिस्कशन करने आया हूं और इसके साथ मैं वो सारी स्ट्रेटेजियाँ बताऊँ बताऊँगा आपको पेपर वन की जो मैंने मेरी पर्सनल लाइफ में भी अप्लाई कर रखी है जब भी मैं कोई कंपटीशन एग्जाम देने जाता था तब, ठीक है। जैसे कि मैंने लेटेस्ट ही कॉलेज लेक्चरर वाला भी दे रखा था और उस उस टाइम भी मेरे लिए ऐसा था कि पेपर वन, क्योंकि मैं एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट हमने कभी ये पेपर वन के जितने भी सब्जेक्ट है इसको कभी सीरियस लिया नहीं, सीरियस इन द सेंस हमारे कहीं पे भी दिक्कत आई नहीं, ना रीजनिंग हमने कभी पढ़ी, ना राजस्थान जीके, राजस्थान जीके का तो मुझे आर ही नहीं पता था कि होता क्या है, राजस्थान जहाँ रहते हैं उसके बारे में नहीं पता था उनको। हिंदी इंग्लिश सेंटेंस ये बहुत बचपन में पढ़े थे, कंप्यूटर चलो ठीक है वाया प्रैक्टिकल नॉलेज है सारा चीज़, वो बात अलग होगी, एवरीडे साइंस तो भूल ही जाओ, ठीक है। तो इस तरीके से हमने फिर कैसे Strategy बनाई और उस Strategy पे इतने खरे उतरे कि जो पेपर हमारा हुआ था, जो हमारा पेपर वन हुआ था, उसको बहुत ही अच्छी तरीके से हमने आ, हिट किया। और जितने बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट बच्चे थे ना जो इस पेपर वन का बहुत सालों से कंपटीशन तैयारी करते हैं, आपके लिए भी दिक्कत आएगी, अभी मैं बताऊँगा आगे, तो उन लोगों को भी हमने कंपटीशन दिया और उनके बराबर नंबर हम लेकर आए। और ये मात्र शॉर्ट स्पैम ऑफ टाइम यानी दो महीने के अंदर, हाईएस्ट बता रहा हूँ मैं आपको, दो महीने के अंदर हमने ये तैयारी की। तो वो Strategy उसी साथ मैं आपको आपके पेपर के लिए वो सेम Strategy लागू करते हुए आज अपन यहाँ पे as a friend, as a guide, as a दोस्त की तरह, एज ए बड़े भाई की तरह अपन बैठ के इसको डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आप ये मत समझेगा कि सर आपको कोई चीज़ पढ़ा रहा है, आज सिर्फ डिस्कशन करेंगे। जैसे बैठते हैं अपन तीन चार लोग और डिस्कशन करते हैं कि भाई आज क्या करें, या इस पेपर वन को किस तरीके से यार कैसे कैसे करेगा, सब अपना अपना आइडिया लगाते हैं। वैसे मैं मेरा आइडिया आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें आपको कुछ भी हो आपकी तरफ से तो मुझे बताइएगा, ठीक है। मेरी स्ट्रेटेजी आपको शेयर करता हूँ कि अगर मैं होता तो इसको कैसे हेल्प करता, या मैं होता तो इसको कैसे बेस्ट तरीके से कम समय में इसकी तैयारी करने की कोशिश करता, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। चलो ये मैं यहाँ पे कुछ लिख रहा हूँ आपके लिए। देखो पहले तो सबसे पहले किसी भी चीज़ को जाने से पहले उसकी समस्या को समझिए, यानी बीमारी से पहले सॉरी उसका सॉल्यूशन दवाई से पहले उसकी बीमारी को समझिए। तो बीमारी हमारे लिए क्या है? बीमारी हमारे लिए सर पेपर वन है, ये तो हम कहना चाह रहे हैं। लेकिन बीमारी किस किस तरीके की है? क्या वो कोरोना है? कोरोना में भी अलग अलग तरीके की है, ठीक है। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि बीमारी का सिम्टम्स कैसा है, सिम्टम के साथ वो कितनी गहरी बीमारी है हमारे लिए, तो समझेगा। पेपर टू तो ओके है सर, कोई दिक्कत नहीं है। OneExam के साथ हम पूरी कॉन्फिडेंस के साथ खड़े हैं और OneExam हमारा सिलेक्शन करवा कर रहेगा और OneExam की सारी फैकल्टियाँ हमें बेस्ट से बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हैं। इस बात से तो हम एग्री है, एग्री हो के नहीं भैया ये बता देना मुझे। इस बात से तुम एग्री हो तो ही मैं इसके ऊपर जाता हूँ, अदरवाइज नहीं जाता। इस बात पर आप एग्री हो? बिल्कुल सर हम एग्री हो, ये मेरे मन की आवाज़ है जो आपके थ्रू आ रही है। चलो अब बात करता हूँ पेपर वन की। देखो पेपर वन की सबसे बड़ी समस्या आपको बताता हूँ अप लो, अपन लोगों के लिए, ठीक है। अपन लोगों के लिए सबसे बड़ी समस्या पेपर वन की यह है कि पहला, पहली समस्या ये उठती है कि इसकी प्रिपरेशन कैसे करें, कैसे कैसे मतलब प्रिपरेशन कैसे मतलब इसका स्टडी मटेरियल कहाँ से लाए। सबसे बड़ी बात, जब प्रिपरेशन की बात आती है तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, सबसे पहले अपन फोटोकॉपी ढूंढते हैं। फोटोकॉपी किसकी ढूंढते हैं? सबसे पहले हम करते हैं हमारे पास नोट्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए? नोट्स होने चाहिए सर। दूसरी बात बात की नोट्स एक बार आ गया, उसके बाद हम तैयारी वैयारी जो भी पढ़ पुढ़ा कर जैसे भी कैसे जुगाड़ करके चले जाएंगे। एक बार नोट्स तो आवे, मटेरियल तो आवे कि कहाँ से पढ़े हम इसको, ठीक है। तो पहली समस्या हमारी बात कि भैया इसका मटेरियल कहाँ से इकट्ठा करें। दूसरी समस्या हमारे लिए एकदम नया है, क्या है? नया है। कई बच्चों के लिए नया होगा जो कंपटीशन में काफ़ी टाइम से लगे हुए उन लोगों के लिए तो ये नॉर्मल खेल होगा, लेकिन जो बच्चे नए हैं, पहली बार Junior Accountant TRA या कॉमर्स बैकग्राउंड से है और पहली बार कंपटीशन एग्जाम के अंदर आ रहे हैं, उन लोगों के लिए एकदम नई चीज़ है। तो सर ये ये हिंदी की तैयारी कहाँ से करें, कैसे करें, इंग्लिश की कैसे करेंगे, जो जो सब्जेक्ट है, कंप्यूटर है उसकी कैसे करेंगे, और ये सर साइंस वाइंस तो हमने टेंथ में समझ में नहीं, इसलिए तो कॉमर्स ली थी, ये वापस क्यों हमें दुख दे रहा है। उसके साथ साथ हमें और हमारे पास क्या है, मैथ। सर सर इससे तो बहुत ही ज़्यादा डर लगता है, इसी से डर के तो हम कॉमर्स में आए थे थोड़ा बहुत कि भाई इससे छुटकारा मिलेगा, इन दोनों से छुटकारा मिलेगा, ठीक है। उसके बाद सर बाकी सब तो ठीक है, ये राजस्थान जीके तो हमारे लिए एकदम मतलब क्या बोलूँ, मार्केट का नया प्रोडक्ट ही हो गया, एकदम नया। इसमें पढ़े क्या, और जब पढ़ने जाते हैं, जब हम किसी से डिस्कशन करते हैं पुराने लोगों से, तो वो कहते हैं ये तो समंदर है। क्या है? समंदर है। समंदर मतलब बहुत बड़ा है राजस्थान जीके, उसमें से क्या पढ़े क्या छोड़े, आएगा पच्चीस क्वेश्चन आएगा, पिचहत्तर नंबर का आएगा, क्या पढ़े क्या छोड़े। तो ये सब क्या है हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या है सर, इसका निवारण करिए। दो समस्या आपके सामने, स्टडी मटेरियल और फिर इतना बड़ा कोर्स को कैसे हम करें। अगर इसी में लग गए तो सर हमारा मेन पार्ट जो पेपर टू है, जो हमारी क्या है, जो हमारी आ, क्या बोलते हैं उसको, बेस्ट क्या बोलते हैं उसको, हमारा जो बेस्ट पार्ट है, क्या है बेस्ट पार्ट है, उसको हम छोड़े पेपर टू। तो अगर पेपर टू को छोड़ के पेपर वन में आए और जहाँ पे हम सिर्फ इतना बड़ा समंदर है उसको करेंगे तो पेपर टू में हम कमज़ोर पड़ जाएंगे, जो हमारा सबसे बड़ी यूएसपी है हमारी, और उस यूएसपी पेपर टू को छोड़ के इस पे आएंगे तो वहाँ पे समय गया, वहाँ पे गया तो पेपर टू गया हमारे हाथ से, पेपर वन तो आ ही नहीं रहा है हाथ में। तो बचा क्या, अगर पेपर वन का पच्चीस परसेंट भी हम ओके कर लेंगे समय छोड़ के, तो पेपर टू के अंदर हमारे जो सत्तर परसेंट आ रहे थे उसका और कम हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका कितना, तीस परसेंट। तो आखिर तो एट लास्ट तो लॉस हुआ सर, पचपन परसेंट में सिलेक्शन हमारा होना ही नहीं है। तो सर अब करे क्या, इधर जाए उधर जाए। तीसरा सवाल है कि प्रायोरिटी किसको दे, क्या दे, प्रायोरिटी किसको दे, प्रायोरिटी किसकी तरफ करे, किसको पहले पढ़े किसको बाद में पढ़े, किसके लिए ज़्यादा मेहनत करे, किसको ज़्यादा समय दे, ठीक है, समय किसको दे, ये हमारी तीसरी समस्या है सर, इसका निवारण कीजिए। चौथी समस्या, क्या हमसे हो पाएगा, हमसे हो पाएगा, क्या हमसे हो पाएगा, क्या हमसे हो पाएगा? यार अटक रहा है वीडियो, ओके ठीक है। तो सवाल होता है क्या हमसे ये हो पाएगा, ये क्वेश्चन हमारा उठता है, ठीक है। हम्म, वीडियो ठीक लग रहा है मुझे, ठीक है चलो। तो सर ये हमारी समस्या है, अब इसका निवारण कीजिए आप, पिचहत्तर ये है। दूसरी बात, एक और बात देखो, डेढ़ सौ क्वेश्चन इसके आएंगे तो डेढ़ सौ इसके भी आएंगे, सही बात है, सही बात है सर। नंबर साढ़े चार सौ इसके है तो साढ़े चार सौ इसके भी है, तो भेदभाव तो इन दोनों पेपर के अंदर हो नहीं सकता भैया, ये पक्का है। पर ये आपकी यूएसपी है पेपर टू, यहाँ आप दूसरों को पछाड़ दोगे क्योंकि ये आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग पार्ट है। क्या हो जाएगा ये आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट, ये आपका सबसे कमजोर पार्ट है, कौन, पेपर वन। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एवरेज स्कोर करना है। क्या करना है, एवरेज स्कोर करना है, ताकि यहाँ पे बेस्ट स्कोर करना है, यहाँ पे बेस्ट स्कोर करना है और यहाँ पे एवरेज स्कोर करना है, ताकि सेट ऑफ होकर आप कट ऑफ लाइन तक पहुंच जाए, ताकि सेट ऑफ होकर आप क्या पहुंच जाए, कट ऑफ लाइन तक पहुंच जाए। समझे मेरी बात, समझ रहे हो आप, समझना। ये एवरेज स्कोर का क्यों बोल रहा हूँ मैं सर? सर हम तो आज और भी अच्छा करेंगे, अरे माशाल्लाह तुम और अच्छा करो, कोई दिक्कत नहीं है, भगवान करे तुम बहुत अच्छा करो, लेकिन नहीं करो तो भैया मैं तो सारी चीज़ देखूंगा ना, मेरे पास तो सारे बच्चे, मैं तो सबकी स्ट्रेटेजी बनाऊंगा। तो अगर मैं होता, मेरे जैसा बच्चा एवरेज बच्चा भैया मैं होता, तो मैं कहता भैया पेपर टू को मैं सबसे स्ट्रॉन्ग तरीके से करूँ, अपना बहुत ही बेस्ट दूँ, और पेपर वन को एवरेज तरीके से करूँ। अब सर यही तो पूछ रहे हैं हम, एवरेज तरीके से करें कैसे, ये तो बता दीजिए। अब मैं आपको बताता हूँ एवरेज तरीके से कैसे करते हैं, ठीक है।
समझेगा। हो गया यहाँ तक बात, ठीक है। अब सारी डिस्कशन अपन स्टार्ट करते हैं कि भैया पेपर वन और टू का किस तरीके से हम इसको सॉल्यूशन करेंगे। चलो ये आ गया आपका सिलेबस। अब शुरू करते हैं एक एक को, एक एक को आड़े हाथ लेते हैं, एक एक की बात करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, डरने की आवश्यकता नहीं है। यही है पेपर वन, यही जो आपको डरा रहा है। अब इसका सॉल्यूशन करते हैं। चलो ये तो पता ही है डेढ़ सौ है, साढ़े चार सौ है, ये तो आपने रट लिए होंगे, अब मुझे पूरा भरोसा है। चलो पेपर वन पे आते हैं। पहला पेपर हिंदी। अब सर हिंदी, हिंदी मीडियम वाले तो बोलेंगे सर हमारी तो यू एस पी एस में किसी प्रकार की आपको डरने की ज़रूरत नहीं, आपको डराने की ज़रूरत नहीं, हम डरेंगे नहीं और आपको भी डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है, बहुत ही तरीके से। यार ये मेरे वीडियो अटक रहा है क्या? चलो भटकेगा जैसे भी है, यही वीडियो में बार बार मेरे से बनाया नहीं जाएगा। चलो ठीक है, हिंदी, ठीक है। अब बात आ जाती है इनमें तकलीफ इंग्लिश मीडियम वालों की कि सर हिंदी जो पहला सब्जेक्ट है पेपर वन के अंदर, इसका सॉल्यूशन कैसे करें या इसको किस तरीके से हम इसको क्या करें, इसकी प्रिपरेशन करें। तो मैं आपको बताता हूँ, कुछ मत करो, जो मेरी स्ट्रेटेजी वो मैं आपको बताता हूँ। अब जैसे हिंदी है, हिंदी में मैं ज़्यादा समय तो दे नहीं पाऊंगा क्योंकि पेपर टू मेरी यूएसपी है, पेपर वन को मुझे एवरेज स्कोर करना है, पेपर वन को अच्छे तरीके से करना है, तो मैं ज़्यादा इसमें समय दे नहीं पाऊंगा। तो दे नहीं पाऊंगा तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं हिंदी का क्या करूँगा, हिंदी का मैं देखूँगा ऐसे वीडियोज़ यूट्यूब पर, जो मटेरियल की बात कर रहा हूँ मैं, यूट्यूब पे ऐसे वीडियोज़ देखूँगा जो कि क्या करे, पूरा सार करवा दे आपको, क्या करवा दे, पूरा सार करा दे, एक ही वीडियो के अंदर सारी चीज़ें करते, एक ही वीडियो के अंदर सारी चीज़ें पूरी कर दे, पूरा सार करवा दे, ऐसे वीडियो देखूंगा। जैसे मैं करता था, मुझे लगता था कि भैया अब मुझे तैयारी करनी है लेकिन इतना समय मैं दे नहीं पाऊंगा इस पर्टिकुलर जनरल पेपर के अंदर, तो मैं क्या करता था, मैं ऐसा करता था कि भाई जो चार चार घंटे पाँच पाँच घंटे का जो एक साथ सार करवा दे, उसमें से अपन को एवरेज चीज़ें लेनी है। अगर भाई ये पच्चीस क्वेश्चन आएंगे और उस पच्चीस क्वेश्चन के अंदर से अगर उस वीडियो को देखकर, उस सार वाले वीडियो को जो तीन से चार घंटे का लंबा होगा, उसको देखते हुए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें करवाएगा वो, उसको देखते हुए अगर इसमें से मैं पंद्रह क्वेश्चन भी पट, सही पटक देता हूँ या सही कर देता हूँ तो मेरा तो काम हो गया, एवरेज से ज़्यादा हो गया। एवरेज का मतलब होता है साढ़े बारह, मतलब फिफ्टी परसेंट मानो। लेकिन मैं क्या कितना कर रहा हूँ, पंद्रह क्वेश्चन मैं सही कर देता हूँ तो भैया मेरा काम हो गया, हिंदी मेरी तकलीफ नहीं रही, अब हिंदी मेरी तकलीफ नहीं रही, समझो मेरी बात, ठीक है। अब ये पंद्रह क्वेश्चन सही करने के लिए सर यूट्यूब पे वीडियो तो बहुत सारे, कौन से देखे कौन से ना देखे कैसे करें, मैं आपको बताता हूँ। डेढ़ सौ दिन है आपके पास, पेपर टू की तैयारी आपकी चल रही है, रोज़ का पेपर वन का एक एक सब्जेक्ट लीजिए, साथ में एक घंटा आधा घंटा दीजिए दिन में उसको। जैसे कि अगर चार घंटे का वीडियो स्टार्ट किया ना, रोज़ का एक घंटा देख लीजिए, चार दिन में पूरा हो जाएगा। साथ में उसके नोट्स भी आप बनाए अपने। देखो खाली वीडियो देखने से तो मूवी देखने जैसा हो गया, मूवी की स्टोरी आपको याद रह जाती है कि भाई हाँ ये हुआ था वो हुआ था, आर आर वाली जैसे की तरह, ठीक है। लेकिन ओके भीमा राम के पवाई क्यों था वो आपको याद रह जाएगा। लेकिन यहाँ पे हिंदी जो आपको बोर भी मारेगी, ये जो सब्जेक्ट इंग्लिश भी हो चाहे कोई भी हो, बोर भी मारेगी आपको, तो उसके साथ आपको याद नहीं रहेगी। तो आप साथ में नोट्स बनाए, चाहे एक घंटा ही उसका वीडियो प्ले करें, साथ में नोट्स बनाए, एक घंटा ही करे, चार दिन में हो जाएगी हिंदी, चार दिन में इंग्लिश।
ठीक है। इसी तरीके से अपन इसको करेंगे। नोट्स बनाओगे तो उससे क्या होगा, जब आप उसको रिवीजन करोगे, जब ये पूरा हो जाएगा पेपर वन, उसके बाद आप रिवीजन करोगे तब आपके लिए बहुत ज़्यादा सहूलियत होगी। तो सर वीडियो यूट्यूब पे आपने कह दिया सार वाले वीडियो देखो तीन से चार घंटे, जो भी आपको रिकमेंड आजू बाजू और को भी रिकमेंडेशन करता है तो उसको देखिएगा, अच्छा वीडियो देखिएगा, ज़्यादा टाइम खराब मत कीजिएगा किसी वीडियो में। मैं कुछ वीडियोज़ आपके लिए रिकमेंडेशन सजेशन है मेरा, ठीक है, सजेशन है, कोई इंस्टीट्यूट किसी और का सजेशन नहीं करती, मैं कर रहा हूँ यहाँ पे सिर्फ किस लिए, क्योंकि मैं आज इंस्टीट्यूट के रूप में नहीं, अपने ऐसे दोस्तों भाइयों के रूप में आया है, ठीक है। तो मैं आपको कुछ वीडियो सजेस्ट करता हूँ जो मैंने देखे, अगर मैं हिंदी पढ़ता तो किस तरीके से कहाँ से पढ़ता। तो सबसे पहला वीडियो मैंने देखा जो मुझे अच्छा लगा वो एक तो लगा डी के गुप्ता का होगा। किसका होगा? डी के गुप्ता का, यूट्यूब पर है ये भाई साहब, मुझे अच्छा लगे। अच्छे इसलिए लगे, इसने एक संपूर्ण हिंदी करके, इन्होंने संपूर्ण हिंदी व्याकरण करके एक वीडियो डाल रखा है जो कि N C N C R T है ना, N C E R T, इसके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। इसको थोड़ा ऐसे एन सी ई आर टी के ऊपर बेस्ड है। तो देखो हिंदी आएगी, इंग्लिश आएगी तो एन सी ई आर टी की बुक में से ही आएगी, क्योंकि वो एकदम बेसिक लेवल से पूछी जाती है, एकदम जनरल पूछी जाती है। तो संपूर्ण हिंदी व्याकरण का एक वीडियो दे रखा है जो करीब में करीबन तीन घंटे चालीस मिनट का है। कितने का? करीबन करीबन चार घंटे का वीडियो। आप वो देख लीजिए, उसको एक बार खा लीजिए, साथ में जो अगर आपको इंपॉर्टेंट लगे तो साथ में नोट्स भी बनाते चाहिए। उसके बाद एक जो ज़्यादातर कंपटीशन एग्जाम में जो तैयारी करते हैं उनको ये पता होगा कि एक भाई साहब होते हैं अपने डॉक्टर के आर मैया, इनको बोलते हैं एकदम शहंशाह, मतलब अमिताभ बच्चन टाइप हिंदी मीडियम वालों, मतलब जो हिंदी में व्याकरण और इसके लिए, ये भी हिंदी व्याकरण के गुरु हैं। तो आप ये दोनों देख सकते हो, इसमें से दोनों में से जो बढ़िया लगे आपको देखना हो, उसको पहले प्रायोरिटी आप ले मैया साहब को देना है क्योंकि ज़्यादा चलता है कंपटीशन में, पर ऐसा कुछ जरूरी नहीं है जो ज़्यादा चलते हैं उन्हीं में सवाल आते हैं और उनकी तरीके से आएंगे। आप गुप्ता साहब को भी देख लीजिएगा, मेरा इन दोनों से पर्सनल कोई ताल्लुकात नहीं है जो मैं इनकी प्रमोशन कर रहा हूँ, ठीक है, ये आपको बता दूँ, ठीक है। मेरा बस ये है कि भाई आप लोगों की सहूलत, मैं होता तो इनके पढ़ता एक बार, ठीक है। इनकी एक मैराथन क्लास है, क्या है? मैराथन क्लास है, किनकी? मैया साहब की, ठीक है। इनकी बुक्स भी काफ़ी हिंदी भी, हिंदी व्याकरण की बुक्स भी है, ठीक है। इनकी एक मैराथन क्लास है, उसको आप जरूर देखें, करीब करीब दो घंटे तीस मिनट की ये क्लास है। इसमें हिंदी व्याकरण के साथ साथ ये थोड़ा राजस्थान जीके का पार्ट भी इन्होंने ले रखा है, तो देख लीजिएगा राजस्थान जीके का, जीके का अभी मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से एलोबरेट करके अलग से पूरा वीडियो ही राजस्थान जीके का मैं अलग ही बनाने की सोच रहा हूँ, तो ये हो जाएगा। तो उसके बाद राजस्थान जीके का एक वीडियो अलग ही बनाऊंगा जिसमें आपको राजस्थान जीके का एक एक चीज़ बताऊंगा, क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है आपको, ठीक है। तो राजस्थान जीके मेरे भरोसे छोड़ दो आप, तो अभी हिंदी पे फोकस करो। यानी कितने क्वेश्चन है भैया? पच्चीस क्वेश्चन है सर पिचहत्तर नंबर के। पच्चीस क्वेश्चन का मैंने आपको दो वीडियो बता दिए, एक तो डीके गुप्ता जी को देख लीजिएगा, एक के आर महिया को देख लीजिएगा। इनको देखो तो इनको जो समझ में आपको जो बेस्ट लगे देख लीजिएगा आपके हिसाब से, ठीक है। इनका कोई ढाई घंटे का वीडियो है, इनका कोई तीन चार घंटे का वीडियो, तो हो गया चार दिन में, फोर डेज मैक्सिमम। कितना? चार दिन से ज़्यादा नहीं लगाना भैया, चार दिन, ताकि रिवीजन भी तो करोगे, कोई छूट गया होगा, कोई कुछ करोगा, जैसे प्रैक्टिस क्वेश्चन करोगे तो वहाँ पर कुछ चीज़ नहीं आएगी, तो इसके लिए चार दिन, ठीक है। चार दिन में ये लगभग लगभग सारी चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाएगी, ठीक है। तो हिंदी तो गया आपका, 25 में से अपन को लाना कितना है, 15 क्वेश्चन एग्जैक्ट सही पटकने हैं। कितना पढ़ना है, 15 क्वेश्चन। यहाँ मैं लिखते जाता हूँ सही कितने गिराने हैं, ठीक है। अपन को मैं अभी लास्ट में देख लेंगे ना अपन एवरेज में निकल रहे कि नहीं निकल रहे, नहीं निकल रहे तो और मेहनत करनी पड़ेगी ना भैया। ये 15 क्वेश्चन, ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक से। अब आ जाओ दूसरा पेपर टू का दूसरा पोस्टमार्टम, इंग्लिश। सेम स्ट्रेटेजी जो हिंदी की थी वो कि वो इंग्लिश में लागू करनी है आपको। इंग्लिश में भी क्या करना है, 25 क्वेश्चन है आपके सामने, कितने 25 क्वेश्चन है, 75 नंबर के है, लाने कितने अपन को, वही सर आपको अपनी स्ट्रेटेजी कितने 15 क्वेश्चन सही गिराने हैं। यहाँ पे भी कितने सही गिराने, 15 क्वेश्चन। देखो ज़्यादा गिरा तो कैसे मतलब सर आप पहले से नीचे बोल रहे हो यार 15 के हम तो उससे ज़्यादा करेंगे। अरे भाई ज़्यादा करो तो तुम्हारी सहूलियत, तुम मेरिट में आ जाओगे, रैंक ले आओगे। मैं तो एवरेज बात करूँ 15, ठीक है, ओके, ये करोगे। अब सर इसके लिए कोई रिकमेंड कीजिए इन लोगों के लिए, इंग्लिश के लिए। तो इंग्लिश के लिए एक बेसिस ऑफ इंग्लिश ऐसे करके एक वीडियो मुझे यूट्यूब पे मिला। कहाँ पे मिला, यूट्यूब पे मिला, ठीक है। ये है अपने तरुण ग्रोवर का, किसका, तरुण ग्रोवर, देख लीजिएगा, है सर्च करके देख लीजिएगा, ऐसे तो दुनिया भर के मिल जाएंगे। मैं जो मैं देखा मुझे से इनका भी करीबन करीबन कुछ तीन साढ़े तीन घंटे का है वीडियो है, ठीक। इसमें ये बेसिक्स ऑफ इंग्लिश सारी करवाते हैं, ये लगभग लगभग सारी करवाते हैं। अब एक चीज़ और ध्यान रखना, हिंदी इंग्लिश में अगर सारा पढ़ लो और कहीं ऐसा कुछ लगे कि भैया कुछ छूट गया है जो हमारे लाइन टू लाइन, क्योंकि यहाँ पे लाइन टू लाइन आपको देखना है कि भाई वॉइस में एक्टिव पैसिव वॉइस करनी है, टेंस और सीक्वेंस वॉइस हो गया, जब वो पढ़ो साथ में इसको टिक भी करते जाना है, ठीक है। प्रीपोजिशन का यूज़ हो गया, आर्टिकल्स और डिटरमिनर्स की यूज़ हो गया, डिटरमाइनर्स का। तो ऐसे अगर कुछ छूट जाता है तो उसको पर्टिकुलर, जैसे ये छूट गया या फिर वन वर्ड सब्सटीट्यूशन छूट गया, तो इसको अलग से सर्च कर दो यूट्यूब पे। क्या करो, अलग से यूट्यूब पे सर्च कर दो, इसका भी वीडियो मिल जाएगा। पर लगभग लगभग तीन साढ़े तीन घंटे वाले वीडियो जो मैराथन वीडियोस होते हैं, इनके अंदर सारी चीज़ें कवर करवा लेते हैं। हमें करना कितना है, हमें पंद्रह क्वेश्चन से ही पटकना है। कितना पढ़ना है, पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है, ओके सर, आगे चलते हैं। तो ये समझ में आ गया बात कि इंग्लिश का और हिंदी का स्ट्रेटेजी तो सेम रहेगी। ये वीडियोस मैंने कुछ शेयर कर दी है यूट्यूब पर, जो स्टडी मटेरियल आप ढूंढते थे उसका सॉल्यूशन ये है कि आप यहाँ से आपको करना है। मार्केट में जाके आप बुक लेकर आओगे या मार्केट में जाके जैसे लूसेंट वूसेंट और भी बहुत सारी बुक्स है, मेरे पास भी पड़ी है बहुत सारी, ठीक है, कोई मतलब नहीं निकलेगा। देखो मैं आपको सही बताऊँ, इतना डिटेल में आपसे पढ़ा जाएगा नहीं, क्योंकि पेपर टू आपकी यूएसपी, पेपर टू पे आपको फोकस करना है, डिटेल में आप वहाँ पढ़ ही रहे हो। यहाँ पे आपको एवरेज एवरेज चीज़ें करते हुए चलना, ताकि आप ताकि कंपटीशन में आप लोगों से आगे रहे, कंपटीशन में आप लोगों से आगे रहे, ठीक है, ओके। पेपर थ्री राजस्थान जी के आगे, राजस्थान जी के देखो, राजस्थान जीके के अट्ठारह मिनट का वीडियो में राजस्थान जीके का मैं अलग से सेपरेट वीडियो बना के आपको बताऊंगा कि राजस्थान जीके का, राजस्थान जीके के लिए क्या करें, एकदम डिटेल स्ट्रेटेजी बनाऊंगा, क्या पढ़ना क्या छोड़ना, इतनी सारी चीज़ें लिखी है ना, इतिहास है, ये देखो इसमें हिस्ट्री आ गई, फिर आगे अपने ज्योग्राफी आ गई, है ना, ठीक है, फिर आपके ये प्रशासनिक यानी पॉलिटी आ गई, फिर अर्थव्यवस्था इकोनॉमिक आ गई, ठीक है, और समसामयिकी की घटना हो गई बहुत सारी, जैसे करंट अफेयर्स हो गए ये सारे, ठीक है। इन सब का मैंने अच्छे तरीके से आपको करवाना है। आप मस्त रहिए, आप चिंता मुक्त रहिए, राजस्थान जी के मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, इसका मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। ये लंबा लेंथी हो जाएगा वीडियो, इसलिए मैं अलग से बनाऊंगा। बहुत सारी बातें करनी है, कोई दिक्कत नहीं है। ये जितना हार्ड लगता है उतना ईजी है, उतना मज़ेदार है, उतना इंटरेस्टिंग है, तो आपको मज़ा आ जाएगा इसमें। इसमें से जैसे 25 क्वेश्चन आएंगे ना, 25 क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पे अपन को 20 क्वेश्चन स्ट्रॉन्ग, जो अपना स्ट्रॉन्ग पार्ट हो जाता है वहाँ पे हमको 20 क्वेश्चन तो एग्जैक्टली क्या करना है, सही करना है। 20 क्वेश्चन एग्जैक्टली क्या करना है हमें, सही करना है, ठीक है। तो इसका टारगेट रखेंगे अपन अलग से वीडियो में। कमेंट करके बताइएगा वीडियो की जरूरत हो तो। हाँ, तुम लोग ऐसे मतलब मैं ऐसे बनाई जा रहा हूँ, तुम लोगों का रेस्पॉन्स ही नहीं आ रहा, तो तुम लोग रेस्पॉन्स करके नीचे बताइएगा। राजस्थान जीके का आपको सही तरीके से गाइडेंस चाहिए तो मुझे बताइएगा। चलो वीडियो हालांकि मैं बनाई दूंगा, आप निश्चिंत रहिए, लेकिन नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, इससे मनोबल बढ़ता है। चलो फिर 25 क्वेश्चन पिचहत्तर नंबर के क्या है आपके सामने, एवरीडे साइंस। सर अब आपकी मुझे लग रहा है बकरी डब्बे में फंस गई, क्योंकि ये क्या है, साइंस। साइंस यानी विज्ञान, विज्ञान यानी मतलब अपनी औकात से बाहर, सीधी सी बात, कॉमर्स वाले अपनी औकात से बाहर। अब सर ये इतने सारे नाम, ये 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 ये, इसमें सिर्फ एक नाम मुझे पता है, मुझे पता है दो नाम, आपको एक पता होगा, मुझे दो नाम पता है। एक तो देखो ये इम्यूनिटी और वैक्सीनेशन मिला लो, अभी जस्ट कोरोना वाला हुआ था, पता ही है, इम्यूनिटी बढ़ती है, वैक्सीनेशन है। एक ये सीएनजी पता है, सस्ता हो गया है, बाकी अपने कोई लेना देना नहीं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ये सुंघाते हैं ना ऐसे, वो किसी को बेहोश करते हैं तो वो नहीं है, वही होगा शायद, ठीक है। अब यहाँ पे अपनी बकरी डब्बे में फंस गई, क्योंकि आ गई मामला साइंस का, और जहाँ विज्ञान की बात आती है वहाँ कॉमर्स वाले क्या करते हैं, उस दिन क्लास में आते ही नहीं है, तो दिक्कत आ गई। अब सर अब बताइए, एक्सपर्टीज बताइए, 25 क्वेश्चन में से 15 कैसे सही करें इस विज्ञान वाले मामले में? तो भैया डरने की आवश्यकता नहीं है, भोलेनाथ का नाम लो, सब अच्छा होगा, सब अच्छा होगा। कारण अच्छा होने का कि अगर मैं होता आपकी जगह तो क्या करता, सेम बकरी मेरे भी डिब्बे में ऐसी फंसी है तो मैं क्या करता, मिस का इसके पास सॉल्यूशन है मेरे पास, एक क्या बोलते हैं उसको, संजीवनी बूटी है, एकदम जंगलों से लेकर आया हूँ मैं। देखिएगा ये साइंस है तो मेरे पास आयुर्वेद है, देखिएगा। कुछ नहीं करना, ना तो इसके वीडियो देखने, देखो कोई वीडियो नहीं देखने यूट्यूब पे, बर्बाद हो जाओगे, समझ के बाहर हो जाएगा, औकात के बाहर हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगी, ठीक है, लूज मोशन भी लग सकती है। दूसरा, कोई स्टडी मटेरियल इसका हाथ नहीं लगाना है आपको, ठीक है, कोई सी प्रकार का स्टडी मटेरियल हाथ नहीं लगाना है, कहीं होशियारी मारने गए डूब जाओगे, रुल जाओगे, ठीक है। तो सर करे क्या जब स्टडी मटेरियल नहीं करे, आप क्या बोले इसको छोड़ के जाए? नहीं, 15 क्वेश्चन तो सही गिराने ही गिराने अपन को, एवरेज तो अपन को इसकी तैयारी करनी है। इसका अपने पास ब्रह्मास्त्र है क्या, कम से कम 500 से 1000 एमसीक्यू करने हैं आपको इसके, कॉमन एमसीक्यू, जनरल एमसीक्यू, जो कि यूट्यूब पे वीडियोस अवेलेबल है। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है जो बताते हैं हज़ार, पाँच सौ, दो हज़ार MCQ, common general MCQ everyday science पे पूछे जाते हैं। एवरीडे साइंस पे ज़्यादातर एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं, वो रिपीटेटिव नेचर के होते हैं। और ये मैंने देखा है वो बार बार उस एग्जाम में भी आएंगे ना, तो जैसे 25 क्वेश्चन है ना तो 20 क्वेश्चन तो वही पूछेंगे जो पहले पूछे गए, 5 अपनी तरफ से नए ऐड करते हैं, ठीक है। विज्ञान में डेवलपमेंट इनका भी इतना ही है जितना अपना है, ठीक है। तो हाथ सब सारी जगह, मतलब कौवे सब जगह काले ही है, ठीक है। तो आपका सबसे बढ़िया पॉइंट क्या हो जाएगा, आपको 15 क्वेश्चन सही करने हैं तो 500 से 1000 एमसीक्यू आपको देखने हैं। एक बार देख लिया एक वीडियो, कम से कम 2 वीडियो देख लेना। कितने देख लेना, 2 वीडियो, ताकि एक वीडियो में याद नहीं रहे, दूसरे में तो आपको याद रह ही जाएगा, ठीक है। कुछ बहुत सारी नॉर्मल कॉमन चीज़ें हैं जिसमें आपका इंटरेस्ट भी जगेगा, थोड़ा नॉलेजेबल तो अपन भी होता है, ऐसे डम थोड़ा होता है अपन। तो सीएनजी हो गया, जैसे कि कौन सी किससे बनती है, इलेक्ट्रो जैसे इलेक्ट्रिक करंट हो गया, ठीक है, किसने आविष्कार किया था, उसका क्या नाम था, ठीक है। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें आएगी आपके सामने। बायो पैटेंट्स क्या होता है, इम्यूनिटी वैक्सीन, ये सब चीज़ें जो अभी लेटेस्ट चल रही है, तो इन सब चीज़ों पर क्वेश्चंस होंगे। क्वेश्चंस कैसे होंगे, या तो आपको पूछेगा फुल फॉर्म किसी की, कि जो सी एफ ओ है, ये ये सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसकी फुल फॉर्म क्या है, या इस किससे बन, मिलके बनता है ये, ठीक है। या कुछ कंपोनेंट्स होते हैं इनके अंदर, कंपोनेंट्स मतलब होता है ना कई बार हाइड्रोजन और ये मिलके वाटर बनता है ना, वो इस तरीके के ऐसे साइंस वाली भेजा हमारी, ठीक है। फिर आपको जैसे इम्यूनिटी हो गया, वैक्सीनेशन हो गया, इसमें तो आप स्ट्रांग हो ही गए हो कि आपको लगभग लगभग पता चल गया। तो आपको मुख्य मुख्य डिसीज, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखना, ये एक तो फुल फॉर्म और ये सारी, और एक ध्यान रखना मेजर डिजीज जितनी भी है मार्केट में, मेजर डिजीज जितनी भी मार्केट में, उन डिजीज की कौन सी कौन सी वैक्सीनेशन लगती है, ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना। अरे यार ये गिर गया, चलो उसकी वैक्सीनेशन कौन सी कौन सी लगती है ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना। वैक्सीनेशन कैसे कैसे, वैक्सीनेशन जैसे देखो ये पूरा पूरा आपका इसमें आ गया, देखो ये देखो ह्यूमन हेल्थ से लेकर ये ये पूरा पूरा किसमें आ गया, ये आपका ये पूरा यूनिट आ गया एक तरीके से, जिस पे क्वेश्चन है 4 से 5 क्वेश्चन बन जाएंगे। जैसे मलेरिया हो गया, डेंगू हो गया, इन पे कौन सी वैक्सीनेशन काम करती है, कौन सी वैक्सीनेशन है। अपनी कोरोना आ गया तो कोरोना पे कौन सी वैक्सीनेशन आ रही है, कोविड वोविड ये तो आपको पता ही है। इनका कुछ फॉर्मूला होता है, बायो बायोलॉजिकल साइंटिफिक नेम होता है, उसको ध्यान रखना। तो फेमस बीमारियों को हमें पकड़ना है, मेजर बीमारी या फेमस बीमारी क्या दूँ मैं, क्या कह दूँ, फेमस जो बीमारी है आपकी, फेमस बीमारियों को आपको पकड़ना है। फेमस बीमारियों को पकड़ के उनके बारे में सारी जानकारी लेनी है। वो लगभग लगभग इन 500 हज़ार एमसीक्यू में आई जाएगी कि टाइफाइड के लिए कौन सा इंजेक्शन लगता है, उसके लिए फलाना के लिए क्या लगता है, फलाने के लिए लगता है, आपको पता चल ही जाएगा, ठीक है। फिर ह्यूमन हेल्थ के लिए भी सारी चीज़ें इसके अंदर आ गई कि भाई ह्यूमन हेल्थ में भी क्या क्या चीज़ आ गई, सब इसमें अंदर ही फेमस बीमारियों के अंदर भी आ गई, ठीक है। तो ये है भैया रामबाण एवरीडे साइंस का 500 से हज़ार एम सी क्यू। 2 वीडियो ऐसे देख लेना यूट्यूब पे, काफ़ी चीज़ें सॉल्व हो जाएगी। और कहीं इंपॉर्टेंट लगता है आपको कि भाई इस डिजीज़ की वैक्सीनेशन है, इसका नाम मुझे याद नहीं रहना है यार ये, तो आप एक बार नोट डाउन कर लेना। ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की आवश्यकता आपको रहेगी नहीं, क्योंकि रह, लगा भी दिया तो मैंने आपको कह दिया लूज मोशन लग सकता है, ठीक है। तो वीडियोस और स्टडी मटेरियल में टाइम खराब ना कीजिएगा, ऐसे वीडियोस देखिएगा, एमसीक्यू देखिएगा और आगे बढ़िएगा। तीन से चार दिन, कितने, three to four days everyday science complete, ठीक है। लास्ट में उन वीडियो को सेव करके अपने प्लेलिस्ट में रखिएगा, जब लास्ट में एग्जाम होगा उससे पहले एक बार और ऐसे पाँच सौ हज़ार देखिएगा। हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूँ ये पंद्रह है ना, ये पंद्रह, ये तो आपके पड़ ही जाएंगे, आपको देखे देखे से लगेंगे पंद्रह क्वेश्चन और आप बोलोगे यस मज़ा आ गया, इसका तो आंसर एक बार ए बी सी डी में एक बार देख लिया तो फिर आंसर लगभग याद ही जाता है, ठीक है। तो ये सारा ये हो गया एवरीडे साइंस का जुगाड़। कितने हो गए भैया, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, इसके बीस कह रहा हूँ मैं, ठीक है, इसका वीडियो अलग से बनाऊंगा। तो कितने हो गए, पंद्रह हिंदी के, पंद्रह इंग्लिश के, तीस, बीस इसके, पचास और पंद्रह इसके, कितने हो गए पैंसठ। पैंसठ क्वेश्चन तो अभी तक हमने से हो गया। अब आ गया ना दूसरा जो आप लोगों को डराता है बहुत ज़्यादा, वो है मैथ्स। क्या मैथ्स, पच्चीस क्वेश्चन, पिचहत्तर number, same same theory. Maths में एक फ़ायदा आप लोगों के लिए रहा है इस पर्टिकुलर एग्जाम में, कोर्स कुछ बदलेगा कुछ होगा तो आगे देखी जाएगी, अभी तक का ये बता रहा हूँ मैं आपको कि ये बहुत छोटा पोर्शन दे रखा है मैथ्स का। क्या दे रखा है, बहुत ज़्यादा छोटा पोर्शन दे रखा है और बहुत ज़्यादा ईजी दे रखा है मैथ, कोई हार्ड रॉकेट साइंस नहीं दे रखी, बहुत ज़्यादा ईजी मैथ्स दे रखी है। अब जब इन तीनों को उठा के देखोगे ना, ये मैं पहला जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे ऐसा नंबर, नंबर्स, डेसिमल, ऑपरेशनल और real numbers, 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 expensive, decimal, यानी कुल मिला के नंबर्स और डेसिमल्स की बात हो रही है। किसकी हो रही है पहले की, नंबर्स और डेसिमल्स की। यानी नंबर का एक वीडियो उठा लो, यूट्यूब पे लिख दो क्या नंबर्स या बेसिस ऑफ नंबर्स, उसमें रियल नंबर और डेसिमल और ये सारे लिख दो, ठीक है, रेशनल इरेशनल नंबर लिख दो, दुनिया भर के वीडियो आ जाएंगे। मास्क मात्र पच्चीस या तीस मिनट का, नंबर का खेल इतना ही है। पच्चीस तीस मिनट में नंबर क्या होते हैं, नेचुरल नंबर क्या होते हैं, रियल नंबर क्या होता है, रैशनल क्या होता है, इरेशनल क्या होता है, डेसिमल कैसे लगाया था, पॉइंट लगाया था ना, पॉइंट जीरो जीरो और ऐसे कैसे, बस ये एकदम सी हल्की हल्की सी चिंदी सी बातें नंबर्स के अंदर। तो कंप्लीट पहला सबसे इजी पोर्शन मैथ्स का। दूसरा दूसरा भाई देखना आप, आपके सामने क्या है, रेशियो और प्रोपोर्शन, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। वैसे पंकज सर का एक वीडियो भी है प्रॉफिट एंड लॉस पे, जो मैंने ऐप में भी डाल रखा है उसके अंदर, तो वो भी है, ठीक है। सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट मैंने पंकज सर को कह दिया है आप लोगों के लिए, ये भी निकालेंगे परसेंटेज से। बाकी आपको बता दूं यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, पंकज सर अपनी तरफ से भी डालेंगे। रेशियो और प्रोपोर्शन आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं होता, जो फाइनेंस मैनेजमेंट अपन करते ही है, परसेंटेज निकालना अपन को आता ही है, पी एंड एल अपन होशियार है ही है। सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। सिंपल फॉर्मूला है, इसके फॉर्मूले के हिसाब से ध्यान रखना। और थोड़ा सा घुमावदार क्वेश्चन है, पाँच छः क्वेश्चन कर लेना ऐसे सेम, तो आपको छठा क्वेश्चन अपना भी होता है। छठा क्वेश्चन सर स्टडी मटेरियल कहाँ से पढ़ेंगे, मैथ कहाँ से करेंगे? अरे भैया यूट्यूब यार, क्या लोड लेते हो यार, यहाँ मटेरियल की क्या आवश्यकता है, यहाँ पे तो नॉलेज की ज़रूरत है। यूट्यूब पे गए, दस क्वेश्चन किए, ऐसे करा रहे वो एमसीक्यू करवा रहे, इसके भी इसके भी एक बार एमसीक्यू देख लेना, क्या Practice MCQ यूट्यूब पे जो अवेलेबल है ना, सॉल्ट जनरल एमसीक्यू जो ज़्यादातर पूछे जाते हैं वो देख लेना, प्रैक्टिस भी दे देंगे कोई दिक्कत नहीं, पर जनरल ये देख लेना एक बार, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होएगा। अब इसका जो मेन खेल लगता है मुझे मैथ्स का वो है टाइम वाला। क्या खेल लगता है? टाइम वाला। ये देखो, time and distance, time and speed, time and work, ठीक है। यानी एक ट्रेन इतनी गति से गई, इतने समय में पहुंची तो उसको पार होने में कितना समय लगेगा, एक जगह उस डिस्टेंस तक पहुंचने में या उसकी स्पीड कितनी है, ये आपको बताना है। फिर आप बताना है एक आदमी इतने घंटे में इतना काम कर रहा है, अगर वो दो आदमी मिल जाएंगे तो वो कितने घंटे में कितना काम करेंगे। ये सारी बातें दस दो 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 क्वेश्चन कर लिए ना इसके, इसकी गणित समझ में आ जाएगी, इसकी गणित ही पढ़नी है अपन को, इसकी बातें समझ में आ जाएगी। बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो दो तो यूनिट आपकी यहाँ खत्म हो गई जिसमें कुछ है ही नहीं। अब आई तीसरी, अब तीसरी कुछ नहीं है, तीसरी स्टेट्स दे दी इसने, सीधा स्टेट्स लिख लेता तो बात अलग है, इसने थोड़ा सा उल्टा। मीन मोड मीडियन दोनों ग्रुप्ड और अनग्रुप्ड का, कौन है? ग्रुप्ड और अनग्रुप्ड का। मीन मोड मीडियन यानी सेंट्रल टेंडेंसी देती है उन्होंने। मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी को आपको पढ़ना है। मीन मोड मीडियन के सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ना है आपको, फॉर्मूला पढ़ना है। क्या पढ़ना है? फॉर्मूला ही पढ़ने हैं आपको, ये ध्यान रखना। क्या पढ़ना है आपको? सिर्फ फॉर्मूला, मीन मोड मीडियन दोनों फॉर्मूले पढ़ने, ग्रुप्ड के और अनग्रुप्ड के। ग्रुप्ड होता है ना, एफ लग जाता है, अनग्रुप्ड तो ऐसा रहता है, वो देख लेना। फ्रीक्वेंसी उसमें क्या बोलते हैं, स्टेट में फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, वो लग जाती है, कितनी फ्रीक्वेंटली वो आता है डाटा। तो ये पढ़ने हैं, उसके फॉर्मूले याद करने हैं। मुश्किल से कोई बीस बीस एक फॉर्मूले होंगे कि, कि लोड लेना है यार, हाँ ईजी अपने लिए तो, ठीक है। और अपन ऐसे पढ़ते आए हैं, बीकॉम वीकॉम की हुई है तुमने, सबने पढ़ाई है स्टेट्स, ठीक है। तो सर ये स्टार्टिंग में क्या है, collection of data, presentation of data, graphical representation of data, और कुछ नहीं है data, graphical representation of data, data को ग्राफिकल रिप्रेजेंट कैसे किया जाएगा, तो सर चार्ट में कर सकते हैं हम, बार में कर सकते हैं हम, पाई चार्ट में कर सकते हैं। ये चिंदी सी बात है, अपन को सिखाएंगे, अपन को सिखाएंगे मैथ्स क्या होती है। Collection of data, data collection कहाँ कहाँ से कर सकते हैं, तो स्टेट्स में थ्योरी दे रखी है। ऐसे पंकज सर के एक स्टेट्स का वीडियो मैं डाल दूंगा, स्टेट्स का, उसमें सेंट्रल टेंडेंसी का बेसिक से लेके कलेक्शन ऑफ डाटा से, प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा से सारी चीज़ें दे रखी है, ठीक है। तो ये एक तरीके से थ्योरी पोर्शन है जिस पे एमसीक्यू बन जाएंगे। तो भैया इस पच्चीस में से, इस पच्चीस में से वैसे तो बीस नंबर आपके आने चाहिए, फिर भी मैं मोटा मोटी भाई अपन ज़्यादा लालच नहीं करते, तुम लोगों को क्या पता अपने ऊपर भरोसा नहीं हो, मैं तो इसमें बीस ले आऊँगा आराम से, पर आपको भरोसा नहीं हो तो मैं ऐसे कहता हूँ पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह मान लो, अपन एवरेज जो मान के चल रहे हैं वही मान लो, पंद्रह और अपने स्ट्रॉन्ग कर लिए, यानी पैंसठ तो हो ही गए थे, अब कितने हुए, सत्तर और अस्सी हो गए, अस्सी नंबर, अस्सी क्वेश्चन अपन पढ़ रहे हैं अपने से। लो जी आगे बाबा जी, बेसिस ऑफ कंप्यूटर, वही सीन, पच्चीस क्वेश्चन, पिचहत्तर नंबर, सारा वो तो सेम ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बेसिस ऑफ कंप्यूटर, हाँ, क्या ही बताऊँ मैं इसके बारे में अब आपको, क्या ही बताऊँ मैं। ये यहाँ पे आ जाता है, देखो ये कंप्यूटर, ठीक है, ये कंप्यूटर है, ये ऐसे बनाते हैं कंप्यूटर सर, तो ये क्यों बना रहे हो, ऐसे बना रहे हो टाइम पास के लिए। देखो ये कंप्यूटर है, इसमें आपको पढ़ना है, एक तो पढ़ना है एम एस वर्ड, एक पढ़ना है एम एस एक्सेल, एक पढ़ना है एम एस पावर पॉइंट, एक पढ़ना है इंटरनेट, एक पढ़ना है ई गवर्न ई कॉमर्स, एक पढ़ना है ई गवर्नेंस, एक पढ़ना है ई कॉमर्स आ गया, ई गवर्नेंस हो गया, और ईमेल वीमेल ये सब इसमें आ गया। कॉमर्स वॉमर्स में एक ही चीज़, ई गवर्नेंस में सारे पेमेंट वेमेंट का सब इसमें आ गया ई गवर्नेंस में, ठीक है, आ गया। एक पढ़ना है आपको basics of computer. Basic of computer में क्या पढ़ना है, बेसिक ऑफ कंप्यूटर में आपको पढ़ना है भाई इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या था, नहीं पढ़ते थे छोटे बच्चे थे तब कि भाई इनपुट डिवाइस क्या है, आउटपुट डिवाइस क्या है, कीवर्ड, कीबोर्ड वीबोर्ड, माउस वाउस, ये सारी चीज़ें, ठीक है। मेमोरी कितने प्रकार की होती है, मेमोरी यानी रैम रोम, ये सारी वर्चुअल मेमोरी, कैच मेमोरी, ये सारी चीज़ें, मेमोरी क्या क्या होते हैं, इनको क्या बोलते हैं, ठीक है, मेमोरीज, ओके। फाइल्स क्या होते हैं, फोल्डर्स क्या होते हैं, ठीक है, कॉपी पेस्ट क्या होते हैं, कैसे होता है, ये सारी चीज़ें यार, ठीक है, अब चिंदी सी चीज़ें। अरे तो सर ये तो हमें भी पता है ये पढ़नी है, पढ़नी कहाँ से है अभी बताते यार, क्यों चिंता करते हो यार, व्यर्थ की चिंता करते हो, एक दिन चले जाओगे। लो वर्ड प्रोसेसिंग एंड प्रेजेंटेशन, जिसमें सारा ही आ गया, क्या ये हमारा पावर पॉइंट वर्ड ये सब, तो एम एस वर्ड हो गया, एम एस एक्सेल हो गया, इंटरनेट वाला हो गया पूरा, internet, web browsing, searching, downloading, managing, e book, e banking, e commerce, e email account सारा आ गया। ये तीनों तो वीडियो मेरे अवेलेबल है जो मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा। ऐसे कैसे मैंने कंप्यूटर संगणक वाले में पढ़ाया था, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा रखा है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। सारा का सारा मैं आपको क्या दे दूंगा, फोल्डर के अंदर डाल के एम एस कंप्यूटर का फोल्डर बना के सारी चीज़ें डाल दूंगा। तो ये तो हो गया कवर भैया, सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ बता रखी है और बहुत अच्छे तरीके से क्वेश्चंस भी आए थे उसके अंदर से, और एकदम नॉर्मल चीज़ है जहाँ पे आपका क्लियर है, ठीक है। अब रहा ये इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर, जिसमें इनपुट इनपुट, वैसे तो ये आपने टेंथ ट्वेल्थ में पढ़ रखे हैं, किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं आपको, बामन को पूछने की जरूरत नहीं, टेंथ ट्वेल्थ में आपने पढ़ रखे हैं। लेकिन फिर भी फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं यार सर बहुत पुरानी बात होगी, मुझे ये पढ़ना है, इसका वीडियो मैंने नहीं बना रखा है, ठीक है, क्योंकि मैं इसको बनाता ही नहीं, मैं ये तो तुम खुद करो, नहीं तो तुम नहीं करोगे तो और क्या करेगा, सारी चीज़ें पुरुष के दे दे क्या, तो यार कुछ तो तुम भी करो, तो इसलिए नहीं बनाया था। लेकिन इसको अगर आपको लगता है तो यूट्यूब पे आप लिख देना computer window basics of computer, क्या लिख देना यूट्यूब पे, बेसिक्स ऑफ बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर। जैसे बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर लिखोगे, ये सारी चीज़ें जो वर्ड, एक्सेल, ये इंटरनेट है, इनको छोड़ देना, ये बहुत सारी कचरा वो पढ़ाएंगे आपको दुनिया भर का, इनको छोड़ देना, जो मैंने पढ़ा रखा है उसको आप फोकस रखना। इसके अलावा बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर ये सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी, डिवाइस कौन से होते हैं, मेमोरी कौन सी होती है, पोर्ट कौन से, यूएसबी पोर्ट है, ये वो फलाना ढिंगाना, सारी चीज़ों में पता ही है।
अब भैया यहाँ पीछे तो नंबर सबसे ईजी है, और वीडियो देख लिया उसके बाद तो आप बोलोगे कि भैया सर कुछ है ही नहीं, मुश्किल से दस वीडियो है, देख लेना मेरे, ठीक है, आराम से देख लेना, ज़्यादा कोई नहीं, चालीस चालीस मिनट की वीडियो, इससे बड़ा कोई वीडियो नहीं मेरा। उसके बाद जैसे ही वीडियो देखोगे आप बोलोगे सर पच्चीस में से बीस क्वेश्चन तो हम एग्जैक्टली सही करके आएंगे, कोई हमें नहीं रोक सकता। कितने? बीस क्वेश्चन लाने ही है, बीस क्वेश्चन। यहाँ पे ध्यान रखना, कंप्यूटर सबसे ईजी सब्जेक्ट है, आप इतने साल से पढ़ते आए हो। ट्वेंटी क्वेश्चन आपके एकदम सही पढ़ने चाहिए। इसमें से मार्जिन ऑफ एरर कितनी होनी चाहिए? पाँच की। मार्जिन ऑफ एरर कितनी होनी चाहिए? पाँच की, ठीक है, ओके सर। अब कितने हुए क्वेश्चन आपके सर? अभी तक अस्सी हो रखे थे और बीस और आपने ऐड करा दिए, हो गए कितने क्वेश्चन सर? हंड्रेड क्वेश्चन। यानी डेढ़ सौ में से आपके सौ क्वेश्चन सही सही पढ़ रहे हैं। मैंने सब चीज़ों का एवरेज लिया कि कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा नहीं ली जिसमें एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की आपकी ज़रूरत हो। सब चीज़ें एक नॉमिनल बताई, सब चीज़ें एकदम ईजी तरीके से बताई। उसमें करते हुए सबसे मैंने देख लो आप पंद्रह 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 लिए, मैंने ज़्यादा लिए ही नहीं है, दस दस क्वेश्चन गलत कर देना है, करना ही मत, ठीक है। तो कितने हो गए? ये हो गए आपके सौ क्वेश्चन। अभी सौ क्वेश्चन में आप इंटू तीन कर दो तो हो गया आपके तीन सौ नंबर। वैसे इसका आधा कितना होता है एवरेज? पिचहत्तर होता है। आप कितना ला रहे हो? अस्सी, मतलब सौ। कितना ला रहे हो? सौ। अब आप मुझे बताओ क्या आपके लिए मुश्किल है? क्या आपके लिए पेपर वन मुश्किल है? क्या पेपर वन को करने के लिए आपको इतना ज़्यादा लोड लेने की आवश्यकता है? और सारे मैंने तीन से चार दिन के लिए बताया, आपको ज़्यादा बताया ही नहीं है। यानी तीन से चार दिन करें, मुश्किल से आपके सामने कितने हैं? पाँच, छः, छः, एक इसको छोड़ देना तीसरे को, इसमें कम से कम दस से पंद्रह बारह दिन आपको या पंद्रह दिन आपको देने पड़ेंगे। कितने? दस से पंद्रह दिन, ठीक है। वो एक एक घंटा, दस से पंद्रह ऐसे नहीं सुबह से शाम तक लगे पड़े हो, दस से पंद्रह दिन मतलब एक एक घंटा, दो दो घंटे बस लास्ट, ठीक है। तो बचे कितने आप, आपके सामने? टोटल कितने हैं ये? टोटल है सर छः, छः ना, हाँ छः में से निकालो पाँच, पाँच इंटू पाँच दिन मान लो, पाँच इंटू पाँच दिन भी मान लो तो पच्चीस दिन, यानी एक महीने के लिए, एक महीने में, एक महीने में, एक महीने में वन मंथ के अंदर आपका लगभग लगभग एट्टी परसेंट आपका पेपर वन कंप्लीट होता है, प्लस रोज के एक दो घंटे बस, एक महीना पूरा भी नहीं देना है, और साथ में पेपर टू तो चल ही रहा है। और जो एक बार तुमने पेपर वन पूरा अच्छी तरीके से जो मैंने कहा वैसे कर लिया, मैं आपको लिख के देता हूँ पेपर वन आपका सबसे स्ट्रॉन्ग पार्ट भी हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। पेपर वन का खेल ही ऐसा ही है, इसको शुरू करने से डर लगता है, पर एक बार शुरू कर लिया तो बाद में सारी चीज़ें एकदम ईजीली होती जाती है। राजस्थान जीके के लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, पंद्रह बीस मिनट का वीडियो अलग से बनाऊंगा, जिसमें आपको राजस्थान जीके पूरा एलोबरेट करूंगा, कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, कि बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, कन्फ्यूजन हो जाओगे। पच्चीस में से बीस नंबर आपको लाने ही लाने हैं, पच्चीस में से बीस नंबर लाने ही लाने हैं, और बहुत ईजी तरीके से आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
और मैं तो कोई इसमें से चाहे पंद्रह भी आ जाएंगे ना, पंद्रह भी आ जाएंगे ना, तो भी पंचानवे क्वेश्चन सही हो रहे हैं यार, किसको बोलते हैं यार, बहुत है, मेरिट में आ जाओगे, ठीक है। तो I hope मैंने जो पेपर वन का आपके साथ जो चीरहरण इनके साथ जो पेपर वन का किया है, जो मैंने बताने की कोशिश की है, पेपर वन आपके लिए इजी बनाने की कोशिश की है, उसके साथ जो मैं होता, मैंने ये सारी जो बातें करी है, ये सब की सब टेस्टेड बातें हैं, कोई भी हवा में बात नहीं की है मैंने। आपने देखा होगा कोई भी नंबर मैंने एक्स्ट्रा नहीं जोड़ा, कोई भी बात मैंने हवा में नहीं की है, सारी टेस्टेड है। टेस्टेड मतलब tested and verified by me itself. हम जब भी तैयारी करते हैं हम इसी तरीके से वेरीफाइड करते हैं। हम जब भी हमने किया, हमने जब कॉलेज लेक्चरर के लिए भी तैयारी की, राजस्थान जीके से लेके सारी चीज़ें, तो वहाँ पे भी हमने यही स्ट्रेटेजी रखी। और आप मानो नहीं, हमने पुराने जो कई सालों से मेहनत करे उनको हिट किया और उनसे अच्छे नंबर लेके आ रहे हैं हम। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि भैया कृपया करके ये सारी चीज़ों को ध्यान से अपने साथ एक बार ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, ध्यान से अपने जहन में उतार लीजिएगा और पेपर वन की तैयारी कल से शुरू कर दीजिए। और बहुत ईजी ईजीली मैंने बता दिया कहाँ कहाँ से आपको मटेरियल भी मिलेगा, ठीक है। तो I hope मैंने जो इतनी बातें की वो आपके लिए यूज़फुल रहेगी। I hope मैंने जो इतनी बातें की वो आपके काम आएगी। आप लोग इसका धन्यवाद मैसेज जरूर दीजिएगा मुझे, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये बातें आपके लिए कितनी सही रही। मैंने काफ़ी हद तक पेपर वन ईजी कर लिया। और भी कोई तकलीफ होगी तो टेलीग्राम हमारे द्वार आपके लिए हमेशा खुले है, टेलीग्राम है, चैनल है, वो जो भी चैट है वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो। अभी भी मैं कह रहा हूँ जिन्होंने कोर्स नहीं परचेज़ किया है या जिन्होंने कोर्स तैयारी नहीं की है, आप तैयारी कर लो भैया, अभी भी बहुत ज़्यादा समय है, कोई कॉस्ट नहीं लगती है। मार्केट में जितनी कॉस्ट है उससे OneExam बहुत ज़्यादा कम कॉस्ट पे दे रहा है। ये कॉस्ट आप सिर्फ नॉमिनल कॉस्ट मानो और उसके साथ हम आपको जितनी ज़्यादा चीज़ें देने की कोशिश करेंगे उतनी दिन रात कोशिश करते हैं कि आपके लिए नई चीज़ें लेके आए, उतनी ज़्यादा मेहनत करें, ठीक है। हमें किसी तरह का क्रेडिट नहीं चाहिए, हमें सिर्फ आपको, हमने आज तक जितने भी एग्जाम में सिलेक्ट करवाए, चाहे Junior Accountant JVVNL में हो, चाहे एओ Accounts Officer ग्यारह पोस्ट थी उसमें हमारे बच्चे कितने हैं वो आज भी मिलते हैं हमें, जहाँ जाता हूँ वहाँ मिलते हैं, ग्रीटिंग्स करते हैं हमसे, विशेष करते हैं। मैंने कभी उनका नाम तक नहीं पूछा। रीज़न बीइंग हम अपना रिकॉर्ड रखना ही नहीं चाहते। जो हो रहे हो, अगर आप इसमें भी एग्जाम में सिलेक्ट होंगे तो वो आपकी मेहनत ही है, आपकी वजह से ही है। दुनिया भर के मैसेज पड़े हैं, लोग अपने ढिंडोरा पिटते हैं अपनी सक्सेस का। आप, मैंने आपको एक वीडियो में और भी बताया रखा है मैंने आप कि आप अपना काम करते रहिए, आप अपना मतलब किसी को आपको साबित करने की आवश्यकता नहीं है दुनिया में। आप मस्त रहिए, आप कमाते रहिए, आप पढ़ाते रहिए, पढ़ते रहिए, हासिल करते रहिए, बाकी सब चीज़ें अपने आप ही होती रहेगी। तो इसलिए ना हम OneExam वाले कभी किसी चीज़ का, कभी भी आपने देखा होगा, कभी हम बहुत ही रेयर कोई बच्चा चला के ही हमको बोल देगा कि सर मेरा ऐसा करो या मेरा ऐसा बोलो तो बोल देंगे, अदरवाइज़ हम नहीं बोलते। सारे बच्चे अपने ही हैं, फेल हुए जो भी अपने हैं, पास हुए जो भी अपने ही हैं, अपने दोस्त है, अपना ग्रुप है। आप लोग पास हुए हो इसलिए आपको बधाई, जो फेल हुए उनको कोई बात नहीं, उनको पास करवाना है, हमारा ये टारगेट है। और इस एग्ज़ाम में भी आप सिलेक्शन होंगे तो हम इसका ढिंडोरा नहीं पीटेंगे। तो हम बस ये कोशिश करते हैं कि जितनी ज़्यादा मेहनत कर सके प्रोफेशनली तरीके से, जहाँ कि हा फा फू फा करके नहीं, ये फालतू के वीडियोस बना के नहीं, जितनी कोशिश करेंगे हम आपके लिए मेहनत करके करेंगे। चाहे जो हर चीज़ जो बनाएंगे, जो भी टाइम आपको देंगे, जो भी आप वीडियो हमारा देखोगे, उससे आपको बेनिफिट ही होना चाहिए, आपका टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। चलो इतनी सी बात करते हुए फिर समाप्त करता हूँ अपनी बात को, अपनी वाणी को विराम देते हुए आज के आज के इस प्रोग्राम में मैं आप लोगों का धन्यवाद अर्जित करता हूँ और जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राजस्थान जीके का वीडियो बनाऊंगा तभी जब आप कमेंट सेक्शन में बोलोगे आपको रिक्वायरमेंट है, अपनी रिक्वायरमेंट बताओ। डिमांड है सप्लाई के खेल है मार्केट में, अगर आप अपनी डिमांड बताओगे मैं सप्लाई और अच्छे तरीके से दूंगा। चलो नीचे बताइएगा वीडियो कैसे लगा और धन्यवाद।